नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हरियाणा से संबंधित पर्सनैलिटी और स्थान से संबंधित पर्सन, यानी कौन-कौन से वो लोग हुए हैं, कौन-कौन सी वो शख्सियत हुई हैं, वो कौन से इंसान हैं जिन्होंने किया है हरियाणा का नाम रोशन। हम लेंगे उन स्थानों को भी जो हरियाणा में अच्छे फेमस हुए हैं पिछले एक वर्ष के दौरान, और वहाँ क्या-क्या चीज़ें हुई हैं, किस-किस चीज़ के लिए वो फेमस हैं। तो इन सब के ऊपर हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के जो एग्जाम होते हैं नौकरियों के लिए, उनमें पूछे जाते हैं अनेक प्रश्न, और उन एग्जामों के लिए हैं अचूक ये क्वेश्चन। इसलिए साथियों, इन क्वेश्चनों को करने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना और इस वीडियो को भरपूर प्यार और समर्थन देना और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना, ताकि दूसरे लोगों को भी हो सके इससे फायदा और उनके भी एग्जाम की हो जाए तैयारी अच्छी। और कमेंट करके भी बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो बिना देर लगाए वीडियो को करने, करने जा रहे हैं शुरू। तो आइए वीडियो करते हैं शुरू अब। तो लीजिए साथियों, Haryana current affairs personality based question. तो साथियों, अरविंद यादव हरको बैंक के नए चेयरमैन बनाए गए हैं। अरविंद यादव हरको बैंक के नए चेयरमैन बनाए गए हैं। और सेकंड आपका आलोक वर्मा जी हरियाणा लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं। HPSC Haryana public service commission, Haryana लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष श्री आलोक वर्मा जी बनाए गए हैं। श्री डीएस ढेसी, श्री डीएस ढेसी को मुख्यमंत्री के मुख्य प्रधान सचिव नियुक्त किया गया है, chief principal secretary of CM Haryana. तो डीएस ढेसी जी को मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव के पद पर नियुक्त किया गया है। वहीं श्री राजेश खुल्लर जी को विश्व बैंक में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के पद पर नियुक्त किया गया है और वो 1988 बैच के आईएएस अफसर हैं। तो श्री राजेश खुल्लर जी को विश्व बैंक में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के पद पर नियुक्ति मिली है। 1988 बैच के आईएएस अफसर हैं। तो विश्व बैंक में जाने का मौका मिला है श्री राजेश खुल्लर जी को। तो बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कंपटीशन एग्जाम के मद्देनजर। तो साथियों, उर्दू शायर जनाब महेंद्र प्रताप चांद, जिनका हाल ही में निधन हुआ है, उनको हरियाणा उर्दू अकादमी ने फखे हरियाणा के सम्मान से नवाजा है। तो फखे हरियाणा सम्मान, उर्दू शायर जनाब महेंद्र प्रताप को मिला है और उनका अभी हाल फिलहाल में निधन हुआ है। तो उनकी मुख्य रचनाएं कौन सी हैं शायर जनाब महेंद्र प्रताप चांद की? तो उनकी मुख्य रचनाएं हैं उर्दू अदब और हरियाणा, हरफ राज, जख्म आरजुओं के, उर्दू की सातवीं किताब, हाली पानीपति की गजलें, आजार ए गमिशक, हरफ ए आसना, दूध की कीमत, उजालों के सफीर, निसात ए कलम, जाते हुए लम्हों, ये उनकी मुख्य रचनाएं हैं जनाब महेंद्र प्रताप चांद की। तो साथियों, गुलाब सिंह नरवाल जो भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड के चीफ इंजीनियर हैं, उन्होंने काव्य संग्रह सुराही का विमोचन किया। तो काव्य संग्रह सुराही का विमोचन किन्होंने किया? गुलाब सिंह नरवाल ने किया, जो कि भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड के चीफ इंजीनियर हैं। तो साथियों, कौटिल्य पंडित, जो हम अच्छी तरह जानते हैं कौटिल्य पंडित को, जो गूगल बॉय के नाम से भी मशहूर हैं और वो करनाल से संबंध रखते हैं, अब उन्हें ग्लोबल चाइल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ग्लोबल चाइल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है कौटिल्य पंडित को, जिन्हें हम गूगल बॉय के नाम से भी जानते हैं और वो करनाल के रहने वाले हैं। तो साथियों, प्रदीप सिंह यूपीएससी 2019 टॉप करने वाले हरियाणा के सोनीपत जिले से हैं। तो प्रदीप सिंह ने यूपीएससी यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जो आपका आईएएस का सबसे टॉप एग्जाम होता है, आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, तो यूपीएससी को कंडक्ट करने वाला 2019 का एग्जाम टॉप हरियाणा के छोरे और हरियाणा के महंत सोनीपत जिले के लड़के ने टॉप किया है, जो प्रदीप सिंह हैं। तो महावीर सिंह साथियों, महावीर सिंह को भारत सरकार के राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के में तीन वर्ष के लिए तकनीकी सदस्य के रूप में नियुक्त किया है। तो राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण है जो, तो नेशनल रोड अथॉरिटी है जो, एनएचए जिसको कहते हैं, NHA national highway authority, national highway authority है जो, उनमें तीन साल के लिए टेक्निकल मेंबरशिप मिली है महावीर सिंह सिंह जी को। तो भारत सरकार का ये एक बहुत बड़ा पद है।
तो साथियों, श्री ओम प्रकाश धनखड़ जी हरियाणा प्रदेश में बीजेपी के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी के नए अध्यक्ष श्री ओम प्रकाश जी धनखड़ नियुक्त हुए हैं। तो साथियों, इस प्रकार ये करंट अफेयर्स बड़े काम की चीज हैं, ये आने वाले एग्जाम में आपकी बड़ी मदद करेंगे। इनको अच्छे से यदि आप तैयार करोगे तो आने वाले एग्जाम में बहुत ही शानदार अंक अर्जित करके आप अपना मुकाम हासिल कर सकते हैं। तो श्री आत्माराम भिवानी जिले के रोहनात गांव में स्वतंत्रता सेनानियों में सबसे बुजुर्ग आत्माराम ने 15 अगस्त 2020 को चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस समारोह के मौके पर अपने गांव में तिरंगा फहराया। तो श्री आत्माराम जी किस लिए फेमस हैं? तो उन्होंने 15 अगस्त 2020 को चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस समारोह के मौके पर अपने गांव में तिरंगा फहराया। और यही नहीं, भिवानी जिले के रोहनात गांव के स्वतंत्रता सेनानियों में सबसे बुजुर्ग भी हैं। तो आत्माराम जी स्वतंत्रता सेनानी हैं और सबसे बुजुर्ग स्वतंत्रता सेनानी हैं। और उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई थी। तो नेक्स्ट है साथियों राम प्रताप। राम प्रताप ने बिना बीजों का शुगर फ्री तरबूज तैयार किया है, जो पानीपत जिले से हैं। तो श्री राम प्रताप जी पानीपत जिले से संबंध रखते हैं और उन्होंने कारनामा क्या किया है? उन्होंने कारनामा किया है कि बिना बीजों का शुगर फ्री तरबूज तैयार किया है। तो बड़ा ही फेमस पर्सन बनने वाला है, बड़ा अच्छा पर्सन बनने वाला है। तो दीपा मलिक, हाल ही में पद्मश्री विजेता दीपा मलिक पैरा एथलीट खिलाड़ी ने संन्यास लेने की घोषणा की है। तो दीपा मलिक ने पैरा एथलीट खिलाड़ी ने संन्यास लेने की घोषणा की है और दीपा मलिक को भारतीय पैरा ओलंपिक समिति का चेयरमैन चेयरपर्सन भी चुना गया है, यानी कि अध्यक्ष चुना गया है। दीपा मलिक को भारतीय पैरा ओलंपिक समिति की अध्यक्ष भी चुना गया है। तो डॉक्टर इंद्रजीत सिंह, हरियाणा सरकार ने डॉक्टर इंद्रजीत सिंह को तुरंत प्रभाव से कोविड 19 के मुख्य सचिव के डाटा मैनेजमेंट सेल में प्रतिनियुक्त किया है। तो डॉक्टर इंद्रजीत सिंह कोविड 19 में मुख्य सचिव के डाटा मैनेजमेंट में सेल में नियुक्त हुए हैं। तो साथियों, गौरव दत्त शर्मा ने क्या कारनामा किया है? गौरव दत्त शर्मा भारतीय नेवी में जेसीओ के पद पर, जूनियर कमीशन्ड ऑफिसर जेसीओ के पद पर कार्यरत झज्जर के गांव कबलाना के जवान गौरव दत्त शर्मा ने सोमालिया में अपनी शहीदी दी है, यानी सोमालिया में वो शहीद हुए हैं। तो भारतीय नेवी में जेसीओ के पद पर कार्यरत थे गांव झज्जर के कबलाना गांव में, झज्जर जिले के गांव कबलाना के ये वासी थे और इन्होंने सोमालिया में अपना शहीदी हुई है इनकी, तो शहीद हुए हैं सोमालिया देश में। तो Naresh Singh Shekhawat Punjab and Haryana high court के अधिवक्ता नरेश सिंह शेखावत को वरिष्ठ अतिरिक्त महाधिवक्ता नियुक्त किया गया है, जो हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले से हैं। नरेश सिंह शेखावत को वरिष्ठ अतिरिक्त महाधिवक्ता नियुक्त किया गया है, जो महेंद्रगढ़ जिले से संबंध रखते हैं। तो साथियों, श्री गुलशन आहूजा हरियाणा राज्य जैव विविधता बोर्ड के चेयरमैन नियुक्त हुए हैं। श्री गुलशन आहूजा हरियाणा राज्य जैव विविधता बोर्ड के चेयरमैन नियुक्त हुए हैं। ठीक उसी प्रकार डॉक्टर सोमेश्वर दत्त शर्मा हरियाणा संस्कृत अकादमी के डायरेक्टर नियुक्त हुए हैं। डॉक्टर सोमेश्वर दत्त शर्मा हरियाणा संस्कृत अकादमी के डायरेक्टर। तो आशीष गुप्ता फोर्ब्स ने थर्टी अंडर थर्टी एशिया की सूची जारी की है 6 मार्च को। तो इस सूची में आशीष गुप्ता हरियाणवी की को जगह मिली है। तो फोर्ब्स की सूची में आशीष गुप्ता जो हरियाणा से संबंध रखते हैं उनको जगह मिली है। Doctor B S Sehrawat, doctor B S Sehrawat को राष्ट्रीय बागवानी मिशन के मिशन डायरेक्टर के तौर पर नियुक्ति मिली है। रानी रामपाल, हरियाणा की रानी रामपाल को हॉकी की खिलाड़ी है जो प्लेयर ऑफ the year का अवार्ड मिला है। हरियाणा की रानी रामपाल जो हॉकी की खिलाड़ी हैं उनको player of the year award मिला है। फिक्की ने भी रानी रामपाल को sports person of the year 2019 के खिताब से सम्मानित किया है। यानी फिक्की ने भी रानी रामपाल को sports person of the year 2019 के खिताब से सम्मानित किया है। हरियाणा की महिला हॉकी टीम के कप्तान रानी रामपाल को पद्म अवार्ड 2020 के लिए भी चुना गया और महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल जो शाहबाद से संबंध रखती हैं, पद्मश्री पुरस्कार भी उनको नवाजा जाएगा। तो ये रानी रामपाल भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनता है साथियों, इसके ऊपर खेल से भी जुड़ी हुई हैं, हरियाणा से जुड़ी हैं और बड़ी अच्छी खिलाड़ी हैं और नाम है इनका, तो इनके ऊपर भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं। तो साथियों श्री आ, आगे है दब सिंह मल्लाह, तो दब सिंह मल्ला हरियाणा सरकार ने हरियाणा विमुक्त घुमंतु जाति विकास बोर्ड के एडवाइजर के रूप में नियुक्त किए हैं। तो रोहतास खिलेरी विंटर व समर दोनों सीजन में माउंट एल्ब्रुस को फतेह करने वाले, यानी उस पर चढ़ाई करने वाले, माउंट एल्ब्रुस की पर चढ़ाई करने वाले पहले भारतीय बने हैं रोहतास खिलेरी। तो साथियों, Sunil Kumar senior Asian championship में ग्रीको रोमन कुश्ती में हरियाणा के सुनील कुमार देश को स्वर्ण पदक दिलाने में कामयाब हुए हैं। तो सीनियर एशियन चैंपियनशिप में ग्रीको रोमन कुश्ती में हरियाणा के सुनील कुमार देश को स्वर्ण पदक दिलवाने में कामयाब हुए हैं। ठीक आगे चलते हैं साथियों, श्री चंद्रशेखर खरे कृषि एवं किसान कल्याण विभाग के डायरेक्टर के निदेशक के रूप में श्री चंद्रशेखर खरे को नियुक्ति मिली है। सुनील वशिष्ठ हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी के डायरेक्टर के रूप में, निदेशक के रूप में सुनील वशिष्ठ जियों को नियुक्ति मिली है। तो सुनील वशिष्ठ जी हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी के निदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं। भारती रतेरा 28वीं राष्ट्रीय सीनियर वशु चैंपियनशिप में हरियाणा की बेटी भारती रतेरा ने 60 किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता। तो इन्होंने अपना नाम कमाया 28वीं राष्ट्रीय सीनियर वशु चैंपियनशिप, और ये भारत में हरियाणा की बेटी भारती रतेरा ने 60 किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक जीतकर नाम कमाया। पूनम चौहान वायुसेना में फ्लाइंग ऑफिसर बनने वाली पूनम चौहान हरियाणा के पलवल से संबंध रखती हैं। एयरफोर्स में फ्लाइंग ऑफिसर बनने वाली पूनम चौहान हरियाणा के पलवल से संबंध रखती हैं। दीपक पुनिया, तो junior wrestler of the year 2019 का खिताब इस खिलाड़ी को मिला है, दीपक पुनिया को मिला है। अंजलि राज, न्यूयॉर्क की अंतर्राष्ट्रीय असेंबली में हरियाणा की बेटी अंजलि राज के डिजाइन को मान्यता मिली है। अंजलि राज न्यूयॉर्क की अंतर्राष्ट्रीय असेंबली में हरियाणा की अंजलि राज के डिजाइन को मान्यता मिली है, तो इसकी बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो साथियों, अभी तक हमने ये 30 ऐसी महान हस्तियां थी जो हरियाणा से संबंध रखती थी और इन्होंने अपने कारनामों से अपने नाम को विख्यात किया है, हरियाणा के नाम को विख्यात किया है और इन्होंने ख्याति प्राप्त की है। और ये कंपटीशन की दृष्टि से बड़े अच्छे क्वेश्चन आपके सामने बनते हैं। और अब हम इसमें साथियों हरियाणा के कुछ स्थान लेते हैं। वीडियो थोड़ी सी लंबी बनती है लेकिन इंटरेस्टिंग है, क्योंकि एग्जाम सिर पर आए हुए हैं, जितनी लगन और मेहनत से हम काम करेंगे साथियों, उसी मेहनत और लगन का रिजल्ट निकलेगा अपने सिलेक्शन में। तो सिलेक्शन आपका बिल्कुल निश्चित हो जाइए, साथ ही साथ करते रहिए करंट अफेयर्स, क्योंकि करंट अफेयर्स और जीके दोनों मिलकर ही एग्जाम क्लियर होता है। तो प्लेस में सबसे पहला मैं आपको बताता हूं काछवा, जो कि करनाल जिले में है। हरियाणा बिजली वितरण निगम द्वारा काछवा गांव में सरदार पटेल लाइब्रेरी बनाई गई है। तो साथियों क्वेश्चन बनता है, सरदार पटेल लाइब्रेरी कहाँ बनाई गई है हरियाणा बिजली वितरण निगम द्वारा? तो काछवा गांव में बनाई गई है और ये करनाल जिले में पड़ता है काछवा गांव। और इससे जो लाभ मिलेगा उसका दो प्रतिशत समाज के हित पर खर्च किया जाएगा, यानी जो इस लाइब्रेरी से आमदनी होगी उसका दो प्रतिशत खर्च समाज की भलाई के लिए किया जाएगा। तो ये भी इसका एक अच्छा पॉइंट बनता है। तो साथियों अगला क्वेश्चन है आपका मोगीनंद। जो मोगीनंद है ये पंचकूला में पड़ता है। 21 अक्टूबर 2020 को राज्य स्तरीय पुलिस शहीदी दिवस का आयोजन मोगीनंद में किया गया। जो मोगीनंद है वो पंचकूला में पड़ता है और मोगीनंद किस लिए फेमस है? 21 अक्टूबर 2020 को राज्य स्तरीय पुलिस शहीदी दिवस यहाँ मोगीनंद में आयोजित किया गया, मनाया गया। तो साथियों बड़ौदा जो सोनीपत जिले में पड़ता है, बड़ौदा में आई आई I am T की घोषणा की गई है, I am T बनाने की घोषणा की गई है। I am T है साथियों industrial model township, industrial model township. तो I am T की घोषणा कहाँ की गई है? I am T की घोषणा बड़ौदा में की गई है, जो सोनीपत में पड़ता है। क्योंकि साथियों पीछे बाई इलेक्शन था वहां, तो बाई इलेक्शन के मौके पर इसको I am T की घोषणा की गई है कि यहाँ I am T बनाया जाएगा। तो पानीपत के अंदर साथियों कोविड उन्नीस आणविक प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया है। कोविड नाइन्टीन मोलिक्यूलर जो लैब है उसका उद्घाटन पानीपत में किया गया है। ये बहुत ही खास क्वेश्चन बनता है क्योंकि अभी कोविड चला हुआ है, कोविड के कारण काफी सारा देश रुका हुआ है, दुनिया रुकी हुई थी, तो यहाँ फोकस बनेगा, कोविड के ऊपर क्वेश्चन आएंगे, कोरोना के ऊपर क्वेश्चन बनते हैं। तो जो कोविड की, कोविड नाइन्टीन की जो मोलेक्यूलर लैब है वो पानीपत में उसका उद्घाटन किया गया है साथियों। रेवाड़ी के अंदर, रेवाड़ी जिले में ultra modern mustard ice oil mill स्थापित की गई है। Ultra modern mustard oil mill, तो सरसों का जो तेल है उसकी जो अल्ट्रा मॉडर्न मिल है वो रेवाड़ी जिले में स्थापित की गई है। हिसार जिले से संबंध में एक प्रश्न है साथियों, हिसार जिले में बल्क ड्रग पार्क स्थापित करने की योजना है। Bulk drug park, bulk drug park Hisar में स्थापित करने की योजना है। तो बड़ौदा के ऊपर फिर दूसरा एक क्वेश्चन और बनता है, हैफेड द्वारा 12 करोड़ की लागत से एक अति आधुनिक चावल मिल स्थापित की जाएगी बड़ौदा के अंदर। जो बड़ौदा आपका सोनीपत में पड़ता है, जो बाई इलेक्शन हुआ था वहां हैफेड के द्वारा 12 करोड़ की लागत से एक अति आधुनिक चावल मिल स्थापित की जाएगी। वाईएमसीए फरीदाबाद बहुत ही अच्छी शिक्षण संस्थान है। वाईएमसीए वाईएमसीए फरीदाबाद ने university of North Texas America के साथ अकादमिक क्षेत्र में मिलकर काम करने का जो समझौता किया है वाईएमसीए, तो वाईएमसीए एक बहुत ही अच्छी इंस्टीट्यूशन है हमारे फरीदाबाद के अंदर। वाईएमसीए ने यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ टेक्सास के साथ, यानी नॉर्थ टेक्सास की जो यूनिवर्सिटी है अमेरिका के अंदर, उसके साथ अकादमिक क्षेत्र में मिलकर काम करने का समझौता किया है। तो साथियों, पंचकूला के अंदर बाबू बालमुकुंद गुप्त की 114वीं पुण्यतिथि, जो कि आपके एक साहित्यकार हैं बाबू बालमुकुंद गुप्त, उनकी 114वीं पुण्यतिथि में पंचकूला में स्थित साहित्य अकादमी भवन में उनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया है। तो बाबू बालमुकुंद गुप्त की 114वीं पुण्यतिथि पर पंचकूला में हरियाणा साहित्य अकादमी भवन में उनकी एक प्रतिमा का अनावरण किया गया, उनकी प्रतिमा लगाई गई है। तो साथियों, बाबू बालमुकुंद गुप्त का जन्म रेवाड़ी जिले के गुड़ियानी गांव में हुआ था। तो बा, बाबू बालमुकुंद गुप्त एक बहुत ही अच्छे साहित्यकार रहे हैं और वो हरियाणा के रेवाड़ी जिले के गुड़ियानी गांव से संबंध रखते हैं। तो साथियों, नेक्स्ट है बारवा, जो कि कुरुक्षेत्र जिले का एक गांव है। हरियाणा सरकार द्वारा बारवा गांव में नया राजकीय होम्योपैथिक औषधालय खोलने की स्वीकृति दी गई है। तो गवर्नमेंट होम्योपैथिक हॉस्पिटल, तो गवर्नमेंट होम्योपैथिक हॉस्पिटल कुरुक्षेत्र जिले के बारवा गांव में खोला जाने की स्वीकृति मिल चुकी है। तो माता मनसा देवी किस लिए फेमस साथियों? पंचकूला में सबसे पहले माता मनसा देवी है कहाँ? तो पंचकूला में है। तो उसके परिसर में श्री मुक्तिनाथ वैद्य विद्याश्रम संस्कृत गुरुकुल बनाया जाएगा। तो यहाँ क्वेश्चन बनता है, मुक्तिनाथ वैद्य विद्याश्रम संस्कृत गुरुकुल कहाँ बनाया जाएगा? तो साथियों, माता मनसा देवी पंचकूला में बनाया जाएगा। माता मनसा देवी जो परिसर है, कैंपस है, उसमें बनाया जाएगा मुक्तिनाथ वैद्य विद्याश्रम संस्कृत गुरुकुल।
तो साथियों कासण जो कि गुरुग्राम यानी गुड़गांव में पड़ता है, कासण गांव की लगभग 100 एकड़ पंचायती जमीन पर अरावली पर्वत श्रृंखला में बायोडायवर्सिटी पार्क विकसित किया गया है। तो बायोडायवर्सिटी पार्क कहाँ स्थित है, कहाँ विकसित किया गया है? तो कासण गांव में जो गुरुग्राम में पड़ता है और वहां 100 एकड़ पंचायती जमीन पर ये बायोडायवर्सिटी पार्क विकसित किया जाएगा, ऐसा प्रपोजल में डाल दिया गया। तो रामपुरा जो रेवाड़ी में पड़ता है साथियों, अल्ट्रा मॉडर्न मस्टर्ड ऑयल, वहां दोबारा से ये क्वेश्चन आया है, तो वहां भी ये रेवाड़ी में बना जाएगा अल्ट्रा मॉडर्न मस्टर्ड ऑयल। तो पहले सिर्फ डिस्ट्रिक्ट बताया था आपको, अब ये गांव भी बताया है कि रामपुरा के अंदर ये किया जाएगा अल्ट्रा मॉडर्न मस्टर्ड ऑयल, जो सरसों के ऑयल का जो मिल है अल्ट्रा मॉडर्न है, जो मॉडर्न तरीके से किया जाएगा, तो वो रेवाड़ी जिले के रामपुरा में किया जाएगा। त्रावड़ी, हैफेड द्वारा त्रावड़ी में आधुनिक हल्दी संयंत्र और 500 मीट्रिक टन क्षमता का कोल्ड स्टोरेज स्थापित किया जाएगा। जो त्रावड़ी में साथियों आधुनिक हल्दी संयंत्र और 500 मीट्रिक टन क्षमता का कोल्ड स्टोरेज स्थापित किया जाएगा। तो साथियों खुर्दबन ग्राम जो यमुनानगर में है, प्रदेश की पहली ई ग्राम सभा इस यमुनानगर जिले के खुर्दबन गांव में हुई। प्रदेश की पहली ई ग्राम सभा, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन बनता है क्योंकि अभी इलेक्शन होने वाले भी हैं, तो करंट में वैसे भी चलेगा ये। तो ई ग्राम सभा हरियाणा प्रदेश में यमुनानगर के खुर्दबन गांव में सबसे पहले चली। गोहाना व हांसी को तहसील का दर्जा दिया जाएगा। तो हरियाणा में गोहाना व हांसी को तहसील से जिला बनाने की योजना है। तो गोहाना व हांसी तहसीलों को जिला बनाने की योजना है और वो बन चुकी है। हांसी को तो जिला बना दिया गया है, गोहाना तहसील को भी जिला बनाया जाने की योजना है। खेड़ी गुजरान जो फरीदाबाद में है, राष्ट्रीय स्तर का यूनानी रिसर्च सेंटर बनाया जाएगा। खेड़ी गुजरान जो फरीदाबाद में है, यूनानी रिसर्च सेंटर बनाया जाएगा तो खेड़ी गुजरान में। गिगनाऊ प्रदेश में फ्रूट फॉरेस्ट को बढ़ावा देने के उद्देश्य से गांव गिगनाऊ में इंडो इजराइल तकनीक पर आधारित integrated horticulture centre of excellence की स्थापना की गई है। तो गिगनाऊ जो जगह है उसमें इंडो इजराइल तकनीक के ऊपर integrated horticulture centre of excellence की स्थापना की गई। तो साथियों, संग्रहालय जो हिसार में जाज कोठी में बनाया गया है, वहां अग्रोहा, राखीगढ़ी, बनावली, रोहतक, कुरुक्षेत्र, कुनाल, पेहवा, सोनीपत व हांसी सहित अनेक स्थानों में ऐतिहासिक जो चीजें थी, सामान था, जो वस्तुएं थी, वो इस संग्रहालय में रखी जाएंगी जो हिसार में बनाया गया है, जहाज कोठी में बनाया गया है। तो साथियों, जहाज कोठी एक जगह का नाम है हिसार के अंदर, तो वहां ये म्यूजियम बनाया गया है और इन जगह के जो वस्तुएं हैं वो यहाँ रखी जाएंगी। महेंद्रगढ़, भूजल संकट में सबसे खतरनाक स्थिति जो आज है वो महेंद्रगढ़ की है। जो भूजल संकट है, नीचे का जो जल है, पानी है, तो उसका जो संकट है वो सबसे ज्यादा हरियाणा में महेंद्रगढ़ जिले में है। तो ये भी बड़ा अच्छा शानदार प्रश्न बनता है। मुनीमपुर जो झज्जर में है, इंडो इजराइल तरीके से हरियाणा के झज्जर में फूलों का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया जाएगा। तो साथियों, फूलों का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कहाँ स्थापित किया जाएगा? मुनीमपुर, जो कि झज्जर जिले में पड़ता है, और ये इंडो इजराइल तरीके से किया जाएगा। क्योड़क जो कैथल जिले का एक गांव है, हरियाणा का एक ऐसा पहला गांव है जिसके तालाब के पानी को उपचारित कर सूक्ष्म सिंचाई व अन्य कार्यों के उपयोग के लिए किया जाएगा। तो कैथल जिले का जो गांव है क्योड़क, इसमें तालाब के पानी को उपचारित कर गांव के तालाब को पानी को अच्छा बना करके उससे सूक्ष्म सिंचाई और अन्य काम के काम में लाया जाएगा। तो गांव ये पहला है क्योड़क पूरे हरियाणा प्रदेश के अंदर जहां तालाब के पानी को सूक्ष्म सिंचाई और दूसरे कार्यों में उपयोग में लाया जाएगा। तो साथियों, झज्जर में नगर पालिका झज्जर को नगर परिषद का दर्जा देने संबंधी अंतिम अधिसूचना जारी करने की मंजूरी मिल गई है। नगर पालिका झज्जर को नगर परिषद का दर्जा दे दिया गया है। शाहपुर जो पानीपत में है, हरियाणा सरकार ने जिला पानीपत में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी तैयार करने के उद्देश्य से जिले के गांव शाहपुर में खेल अकादमी स्थापित करने की योजना बनाई है। जो पानीपत में है शाहपुर, तो शाहपुर गांव में खेल अकादमी स्थापित की जाएगी। तो खेल अकादमी पानीपत के शाहपुर में की जाएगी ताकि वहां पर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी तैयार किए जा सकें। मोरखी जो जींद जिले का गांव है, मोरखी में एक दशमलव दो मेगावाट अक्षमता का बायोगैस आधारित पावर प्लांट चालू किया गया है। तो साथियों, बायोगैस आधारित पावर प्लांट 1.2 मेगावाट का जींद जिले के मोरखी गांव में चालू किया गया है। ये भी एक अच्छा बायोगैस के ऊपर प्रश्न बनता है, अच्छा क्वेश्चन है। तो सुखना झील जो चंडीगढ़ के अंदर है, Haryana and Haryana and Punjab high court ने हाल ही में सुखना झील को जीवित व्यक्ति का दर्जा दिया गया है। तो साथियों, ये बड़ा अच्छा प्रश्न बनता है कि जीवित व्यक्ति का दर्जा किस झील को दिया गया है। वो सुखना झील है चंडीगढ़ की, जिसको जीवित व्यक्ति का दर्जा दिया गया है। राखीगढ़ी केंद्र सरकार द्वारा वर्ष 2020-21 के बजट में हरियाणा के राखीगढ़ के स्थान पर म्यूजियम के लिए बजट घोषित किया गया है। जो केंद्र की सरकार है उसमें 2020-21 के बजट में हरियाणा के राखीगढ़ी का जो एक गांव है, एक जगह है हिसार जिले के अंदर, तो उसमें म्यूजियम के लिए बजट घोषित किया गया है, वहां म्यूजियम बनेगा। तो भट्टू बुआन जो फरीदाबाद में है, हरियाणा के भट्टू बुआन पर 5000 वर्ष पुराना 2 किलो की धातु की मोहर जैसी चिन्ह मिला है। तो 2 किलो की धातु की मोहर जैसी चिन्ह कहाँ मिली? वो भट्टू बुआन में मिली जो फरीदाबाद में है। और वो कितनी पुरानी है? वो 5000 वर्ष पुरानी है। जो ये चिन्ह जैसी चीज है, धातु की मोहर है जो 2 किलो की है। गुरावड़ा जो रेवाड़ी में है, उसको डिजिटल गांव घोषित किया गया है। ये बड़ा फेमस पर्सन बनने वाला है। डिजिटल गांव कौन सा है हरियाणा के अंदर? तो गुरावड़ा जो रेवाड़ी जिले में है, तो उसको साथियों डिजिटल गांव घोषित किया गया है। तो आज के साथियों लंबी बनती है वीडियो, आज के जो प्लेसेस हैं और जो पर्सनैलिटी थी उनको हमने कवर कर दिया है। जो व्यक्ति थे, व्यक्ति विशेष हरियाणा के, और जो स्थान थे, प्लेसेस थे, उनको हमने आज कवर किया है। अगली वीडियो में हम दूसरे टॉपिक लेकर आएंगे। तो इसलिए यदि आपको वीडियो अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करना। और साथियों कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, क्योंकि हम आगे भविष्य में और अच्छी बेहतरीन वीडियो जो कि करंट अफेयर जीके के ऊपर आएंगी, जो आपके HSSC एग्जाम, चाहे वो एसएससी एग्जाम कि चाहे वो पुलिस के एग्जाम, कोई भी की एग्जाम हो, सबके लिए बड़ी कारगर सिद्ध होंगी। उनके सहारे पर आप अपना अच्छा स्कोर प्राप्त कर सकते हैं और आप अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं। बस आप चैनल के साथ बने रहें, चैनल को भरपूर प्यार और समर्थन दें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और साथियों कड़ी मेहनत के साथ तैयारी करें। भगवान आपकी सुनेगा, आपका सिलेक्शन निश्चित होगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद साथियों, नमस्कार, वंदे मातरम।